Sambhal के गुन्नौर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में उस समय अफरा तफरी मच गई जब अस्पताल की दूसरी मंजिल पर भैंस पहुंच गई। भैंस को दूसरी मंजिल के वार्ड में एडमिट मरीजों ने देखा तो हड़कंप मच गया। स्वास्थ्य केंद्र में लोगों की जुटी भीड़ को देखकर भैंस इधर उधर भागने लगी। करीब दो घंटे बाद भैंस पर काबू पाया जा सका, जिसके बाद मरीज और उनके तीमारदारों ने राहत की सांस ली। हुआ यूं कि रविवार दोपहर को गुन्नौर के सी एच सी में मरीजों की भीड़ थी। वार्ड में एडमिट मरीजों का डॉक्टर चेकअप कर रहे थे। इसी दौरान केंद्र की दूसरी मंजिल पर लोगों ने भैंस को देखा, जिसके बाद भैंस इधर उधर भागने लगी तो लोगों में अफरा तफरी मच गई। कई लोग अस्पताल छोड़कर बाहर भी आ गए। कईयों ने अस्पताल वार्ड में ही खुद को कैद कर लिया। भैंस के सी एच सी में पहुंचने के करीब एक घंटे के बाद भैंस मालिक भैंस को ढूंढते हुए स्वास्थ्य केंद्र तक पहुंचा और कुछ लोगों की मदद से उसने भैंस को काबू किया। भैंस मालिक ने बताया कि भैंस रस्सी तोड़कर भाग आई थी, तभी से उसे इधर उधर खोज रहा था, लेकिन यह उम्मीद नहीं थी कि भैंस सीढ़ियों से अस्पताल की दूसरी मंजिल तक पहुंच जाएगी। अस्पतालों में अक्सर स्ट्रीट डॉग्स इधर उधर दिखते हैं, लेकिन अब गुन्नौर के सी एच सी में एक भैंस भी पहुंच गई, वो भी दूसरी मंजिल तक। लेकिन हेल्थ महकमे के किसी मुलाजिम को भनक तक नहीं लगी। महकमे की ये लापरवाही किसी मरीज की जान पर भी भारी पड़ सकती थी।